पवन सिंवर संवाददाता हमारे साथ जुड़ गए हैं, आगे बढ़ रहे हैं और क्योंकि कुल मिलाकर प्रदेश सरकार को लेकर जिस तरीके से अभी एक साल पूरे हुए हैं और उसमें क्या कुछ कामकाज जो है वो यहाँ पर किया गया है, किस तरीके से आगे की रणनीति रहेगी, इस पर यहाँ पर बातचीत कर लेते हैं। पवन, अब किस तरीके की रणनीति रहेगी, किस तरीके की योजना है, क्योंकि अभी जो फिलहाल स्थिति चल रही है उसको लेकर तो कुल मिलाकर एक एक संकट भी है, एक संकट की स्थिति भी है, लेकिन अब किस तरीके से सरकार आगे काम कर रही है?
बिल्कुल, देखिए, केंद्र की मोदी सरकार का जो टू है उसका कार्यकाल का एक साल जो है वो पूरा होने जा रहा है और उसको लेकर हरियाणा BJP ने जो है वो तमाम तरह की तैयारी की है कि जो केंद्र सरकार की योजनाएं हैं, इस एक साल में जो फैसले लिए गए हैं और साथ ही जो कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए जो भारत सरकार ने, केंद्र सरकार ने जो इंतजाम किए हैं उनको लेकर जो है वो लोगों को जागरूक किया जाएगा, लोगों तक उनके फैसलों को पहुंचाया जाएगा। इस मसले पर बातचीत करने के लिए मेरे साथ हरियाणा भाजपा के अध्यक्ष SUBHASH BARALA हैं। बराला साहब, केंद्र सरकार के एक साल पूरा होने पर हरियाणा भाजपा ने एक वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए एक तैयारी की है, एक मंथन किया है। क्या क्या आप करने जा रहे हैं, किस तरीके से आप इस एक साल की उपलब्धियों को लेकर लोगों के बीच में जाएंगे?
एक व्यापक योजना हमारी जो केंद्र सरकार की एक साल की कार्यकाल जो तीस तारीख को पूरा होगा नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में, उसकी जितनी भी उपलब्धियां हैं वो, और कोरोना संक्रमण से जिस जिस बेहतर तरीके से निपटे हैं वो, और भविष्य में किस प्रकार से हम लोगों ने आगे बढ़ना है, जिसमें देश को आत्मनिर्भर बनाने के बनाने के लिए कैसे स्वदेशी के रास्ते पर आगे बढ़ करके हम लोग देश को मजबूत करें, ये सारे जो विषय हैं इनको लेकर के जाने की एक योजना हम लोगों ने प्रांत में बनाई है, जिसके लिए अभी तक कई बैठकें हमारी हो चुकी हैं। मेरी प्रदेश के महामंत्रियों के साथ पहली बार हमारे पार्टी मुख्यालय में बैठक हुई है। इसके बाद हमने प्रदेश पदाधिकारी, जिला अध्यक्षों से, प्रभारियों से सबसे बात की है। कल सारा कोर ग्रुप और जिसमें केंद्रीय मंत्री, सांसद, सब विधायक, मुख्यमंत्री जी, पूरी टीम, इनके साथ संवाद हुआ है। आज IT की टीम के साथ भी संवाद हुआ है। तो हमने इसमें एक योजना बनाई है कि तीन तरीके से हम पार्टी की जो सरकार की उपलब्धियां हैं उनको लेकर के जनता तक जाएंगे, जिसमें व्यक्तिगत संपर्क पहला इसमें एक भाग रहेगा। व्यक्तिगत संपर्क में हम लोग जो प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में जो काम हुआ है और प्रधानमंत्री मोदी जी का जो संदेश है वो लेकर के ये योजना बनी है कि लगभग 20 लाख परिवारों तक हम लोग पहुंचेंगे और पत्रक जो हम लोग तैयार करेंगे देश के प्रधानमंत्री जी के संदेश का, वो कम से कम दो दो कार्यकर्ताओं की टोली उसमें बनेगी। ज़्यादा उसमें कार्यकर्ताओं को रहने का वो नहीं होगी, इजाज़त नहीं होगी। वो घर घर तक जा कर के पत्रक बांटने का काम करेंगे। इसके अलावा डिजिटल जो संपर्क है उसमें फेसबुक है, व्हाट्सएप ग्रुप है, इंस्टाग्राम है और दूसरे जो साधन हैं उनके माध्यम से हमारी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी की जब 30 तारीख को कॉन्फ्रेंसिंग होगी, उनका जो संदेश होगा वो नीचे तक लेकर के जाएंगे, देश के प्रधानमंत्री जी का संदेश नीचे तक लेकर के जाएंगे। और इसके साथ साथ वर्चुअल रैली भी करने की योजना हमने बनाई है। वर्चुअल रैली में प्रदेश में एक रैली कम से कम हम लोग करेंगे, दूसरी रैली की भी योजना उसमें बन सकती है। वर्चुअल सिस्टम से रैली को संबोधित हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री अन्य नेता करेंगे। और इसके अलावा वर्चुअल संवाद वो अलग अलग वर्गों से करने की योजना बनाई है। और ये सब काम अलग अलग हमारी जो प्रदेश के महामंत्री हैं उनके जुम्मे हमने सौंपा है। इसके अलावा मोर्चों के जुम्मे भी ये काम सौंपा है कि पूर्व में भी इस संक्रमण के दौर में हमने लगभग 25 लाख के आसपास फेस कवर का वितरण किया है, सैनिटाइजर का वितरण किया है। अब कम से कम 10 लाख परिवारों तक फेस कवर और सैनिटाइजर उपलब्ध करवाने का हमने एक योजना बनाई है। तो ऐसी सब बातों को लेकर के हमारी लगातार बैठकें जारी है।
बराला जी, आप कह रहे हैं कि आप केंद्र सरकार की उपलब्धियों को लेकर वर्चुअल माध्यम से लोगों तक जाएंगे, लेकिन आप CONGRESS के नेता राहुल गांधी या CONGRESS जो है वो लगातार ये कह रही है कि आज देश जो है वो आर्थिक तौर पर बहुत ज़्यादा जो है वो टूट चुका है, मजदूर जो है वो सड़क पर आ गया, अपने घर जाने के लिए 500 500 एक एक हजार किलोमीटर पैदल चल पड़ा, सरकार ने इतना आत्मनिर्भर बना दिया कि वो पैदल ही सड़कों पर निकल पड़ा। तो फिर उपलब्धियां जो है उनके साथ साथ जो विपक्ष के हमले हैं उसको लेकर क्या कहेंगे?
देखिए, ये विपक्ष भी जानता है और देश और प्रदेश की जनता भी जानती है कि जिस प्रकार का इस कोरोना संक्रमण के कारण से संकट पैदा हुआ है, ये केवल भारत के सामने नहीं है, पूरी दुनिया के सामने है और पूरी दुनिया की जो अर्थव्यवस्था है उसको ठेस पहुंची है। और जहां तक हरियाणा प्रदेश में इससे निपटने की बात है, मैं समझता हूं देश पूरी दुनिया के मुकाबले और हरियाणा पूरे देश में अन्य प्रदेशों के मुकाबले बहुत अच्छे तरीके से इससे निपटा गया है। लेकिन CONGRESS पार्टी, चाहे वो प्रदेश की बात करें या उनके राष्ट्रीय स्तर की बात करें, पूरी तरह से दिग्भ्रमित दिखाई देती है। कभी राहुल गांधी कहते हैं कि लॉकडाउन जल्दी लागू कर दिया गया, कभी कहते हैं कि इसको लागू आगे भी रखना चाहिए, कभी किसी प्रकार की बात करते हैं, अपनी बात के ही ऊपर यू टर्न ले लेते हैं। लेकिन वो कहते हैं कि देश में इतना जल्दी लॉकडाउन लागू नहीं होना चाहिए था, लेकिन उन्हीं के प्रदेशों की जो सरकारें हैं, चाहे CONGRESS पार्टी की पंजाब की सरकार हो, राजस्थान की सरकार हो, CONGRESS पार्टी की सरकारों ने ही देश से पहले इस बात की घोषणा कर दी थी, लॉकडाउन की घोषणा कर दी थी, पंजाब में कर्फ्यू उन्होंने लगा दिया था। यानी कि मुझे लगता है CONGRESS पार्टी दिग्भ्रमित है, या तो राहुल गांधी जी की बात कहीं सुनते नहीं है या राहुल गांधी अपनी बात ठीक से कह नहीं पाते।
हरियाणा की बात करें तो हरियाणा में तो सर जो है वो किसान के मुद्दे पर सरकार आपके गठबंधन की पूरे तरीके से घिरी हुई है। पहले आपने कहा कि धान की जो पचास फीसदी जमीन पर धान नहीं लगाए गए कुछ ब्लॉक में, वो धान हम नहीं खरीदेंगे। इसी तरीके से पेमेंट का मुद्दा जो था उस पर आपकी सरकार गठबंधन की घिरी रही। तो ऐसे में सर लगता नहीं आपको कि विपक्ष जो आवाज़ उठा रहा है, कहीं ना कहीं सरकार जो है वो किसानों के मसले पर बैकफुट पर है?
देखिए, किसी भी मसले पर बैकफुट नहीं है। एक बहुत बड़ा चुनौती का दौर हम सब के लिए ये था। इस दौर में विपक्ष को भी विश्वास में लेकर के मुख्यमंत्री जी ने बहुत बेहतर तरीके की रणनीति बनाई थी और मैं समझता हूं जिस प्रकार से बेहतर तरीके से, चाहे वो बीमारी को रोकने के लिए या बीमारी आ गई तो उसको ठीक करने के लिए इस मोर्चे के ऊपर काम हुआ है, या फिर जनता तक इसका जो एक अवेयरनेस कैंपेन है वो चला करके इससे बचने की बात हो वो, या फिर जो लोग इस दौर में काम करके अपने परिवार का पेट भरने में असमर्थ थे उन तक राशन पहुंचाने की बात हो, अन्य जरूरी चीज़ें पहुंचाने की बात हो, बहुत बेहतर तरीके से काम हुआ है। और उसमें सरकार के साथ साथ बहुत सारे सामाजिक संगठनों ने भी काम किया, भारतीय जनता पार्टी की पूरी इकाई ने इसमें काम किया। और आप एक बात और देखेंगे कि इस दौर में हरियाणा प्रदेश में जो स्थानीय हमारे गरीब लोग हैं, स्थानीय जो प्रवासी मजदूर रहे हैं या फिर दूसरे प्रदेश से आने वाले मजदूर यहाँ से जो गुजर करके गए हैं, एक एक व्यक्ति का इस प्रकार से हमने ख्याल रखा है। शायद विपक्ष को इस बात, ये बात दिखाई नहीं देती है। आज सरकार के साथ साथ भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने जगह जगह शिविर लगा करके इस बात को सुनिश्चित किया कि कोई भी प्रवासी मजदूर चाहे किसी भी प्रदेश से आ रहा है वो भूखा ना जाए, नंगे पैर ना जाए, बिना दवाई के बिना पानी के ना जाए। इस बात का प्रबंध किया है हमने।
बराड़ साहब, इन सब के अलावा जो है वो हरियाणा में BJP के संगठन के जो चुनाव का जो फैसला है उसमें क्या स्थिति है? प्रदेश के अध्यक्ष से लेकर जो जिला अध्यक्ष है उनको लेकर क्या कोई फैसला हाईकमान की तरफ से होने जा रहा है?
देखिए, ये तो प्रदेश अध्यक्ष की बात हो या फिर जिलों की बात हो, ये सारा हमारा जिलों की हमने सारी एक्सरसाइज पूरी कर ली थी और अब आगे किस प्रकार से इसमें बढ़ना है ये हमारा केंद्रीय नेतृत्व इस बात को तय करेगा। जिस दिन केंद्रीय नेतृत्व को उचित लगेगा उसी दिन इस बात की घोषणा हो जाएगी।
बहुत बहुत धन्यवाद सर बातचीत के लिए। तो ये हरियाणा BJP के अध्यक्ष SUBHASH BARALA हमारे साथ हैं, जिन्होंने कहा कि केंद्र सरकार का मोदी के नेतृत्व में जो एक साल पूरा हुआ है उसको लेकर वर्चुअल माध्यम से लोगों के बीच में जाएंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, रैलियां करेंगे, लोगों को सरकार की उपलब्धियां जो है वो बताएंगे। साथ ही SUBHASH BARALA ने CONGRESS पर निशाना साधा, ये कहा है कि CONGRESS जो है वो हर चीज में कमी निकाल रही है, जबकि CONGRESS शासित जो राज्य की सरकारें हैं वो भी जो है वो लॉकडाउन के, के कब शुरू करना है, किस तरह से शुरू करना है, उस पर उनके फैसले को भी CONGRESS को देखना चाहिए। साथ ही SUBHASH BARALA ने हरियाणा में जो सरकार ने लॉकडाउन के दौरान जो तमाम फैसले किए हैं उनकी जानकारी दी है और ये कहा है कि सरकार ने बेहतर कदम उठाए हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया पवन सिवर इस तमाम जानकारी के लिए। तो।